हेलो दोस्तों, मैं अंकित मान और मैं एक डीजे और प्रोड्यूसर हूँ। Logic Pro X की कंप्लीट BEGINNER COURSE की सीरीज़ में आपका स्वागत है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक में हम सीखेंगे अपने Logic Pro X को आप Logic Remote App से कैसे कंट्रोल करें। तो मैं आपको बता दूं, एक लॉजिक रिमोट एक एप्लीकेशन आती है जो आपके सिर्फ iOS device में होती है, जैसे आपका iphone हो गया, आईपैड हो गया, ये एप्लीकेशन उनमें होती है और ये बिल्कुल फ्री होती है। तो आप उस एप्लीकेशन से अपने मैकबुक में जो आपने लॉजिक खोला है उसको कंट्रोल कर सकेंगे, उसके मिक्सर को कंट्रोल कर सकेंगे, प्ले कर सकेंगे, एडिट कर सकेंगे, पियानो रोल कर सकेंगे, प्ले कर सकेंगे पियानो को। तो आपको कुछ नहीं करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ऐप का प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कीजिए उसको। और आपको बस ये ध्यान रखना है, आपका मैकबुक और आपका फ़ोन में, जो iphone में same net same wifi use होना चाहिए, सेम वाईफाई से यूज़ होगा। फिर आप जाके अपने Main Window में जाएंगे, एप्लीकेशन ओपन करेंगे, वहाँ से उसको कनेक्ट कर लेंगे। कनेक्ट करने के बाद आप उसको अच्छे से कंट्रोल कर पाएंगे। आपके लॉजिक जो मैकबुक में आपका लॉजिक खुला है, आपके फ़ोन के लॉजिक से आप कंट्रोल कर पाएंगे। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, मैं प्ले करता हूँ सॉन्ग को, बंद कर दिया मैंने, साइकिल ऑन कर दी मैंने, ड्रम पैड्स आ गया मेरा यहाँ पे, यहाँ पे सब आ गया। यहाँ से मैं अगेन यहाँ से प्ले कर सकता हूँ, यहाँ से स्टॉप, यहाँ से यहाँ से सेव कर सकता हूँ, न्यू ट्रैक ऐड कर सकता हूँ। अगर मैं उसको यहाँ से आप देखिएगा, जो ट्रैक मैंने अभी सिलेक्ट किया है उसके मैं वॉल्यूम को अप एंड डाउन कर सकता हूँ। यहाँ से मेन आउटपुट को मिक्सर की, तो आप इसको कुछ इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लें तो आपको थोड़ा ईजी हो जाएगा यूज़ करने में। तो आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा एक बार। इस टॉपिक में हम सीखेंगे हम हमारे प्रोजेक्ट को सेव कैसे कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैंने ये प्रोजेक्ट मैंने बना लिया है, मेरा पूरा सॉन्ग मान लीजिए मेरा तैयार हो चुका है और मुझे इसे सेव करना है। तो मैं क्या करूँगा, फाइल पे जाऊँगा, सेव एज भी कर सकता हूँ मैं। सेव एज में मेरा पूरा ये सेव हो जाएगा और आगे मैं कभी ओपन करता हूँ तो इसको ऑन कर लूँगा और मैं उस पर फिर काम करूँगा तो फिर उसको सेव कर दूँगा। तो मेरा जो ये अभी वाला प्रोजेक्ट है वो उस वक्त नहीं रह पाएगा। तो मैं क्या करूँगा, सेव एज करूँगा, जिससे मैं जब मर्जी चाहूँ उस फोल्डर को ओपन करके ये वाला प्रोजेक्ट ला सकूँ सामने। तो मैं बात करते हैं पहले सेव एज पे, हम इसका नाम चेंज कर देंगे यहाँ से। ये प्रोजेक्ट आपका सेव हो जाएगा आप जहाँ चाहें। और organise my project as a, मैं मेरे प्रोजेक्ट को पैकेज में सेव करना चाहता हूँ या फोल्डर में सेव करना चाहता हूँ, ये सब मैं अगर इसको टिक करूँगा तो ये सब इंक्लूड हो जाएंगे मेरे इसमें फाइल, ऑडियो फाइल, जैसे ये ऑडियो फाइल है, सैम्पल ऑडियो फाइल, हम जैसे कुछ फाइल्स बाहर से निकाल ड्रैग करके डालते हैं, यहाँ से डाउनलोड करके यहाँ पे ड्रैग करके डालते हैं, वो क्योंकि वो लॉजिक की फ़ाइल नहीं होती है, वो आउटसाइड ऑफ लॉजिक फाइल्स होती है, तो हम उसको सेव करते हैं तो यहाँ पे हमको टिक लगाना पड़ेगा तो ही वो सेव होंगी। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं स्पेस डिज़ाइनर इम्पल्स रेस्पॉन्सेज, मतलब यहाँ पे कोई इफेक्ट लगाया हमने किसी ट्रैक पर तो हमको सिलेक्ट करना पड़ेगा। अल्ट्रा बीट हम यूज़ कर रहे हैं तो उसको सिलेक्ट करना पड़ेगा, तब फिर हम सेव करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं हम हमारे प्रोजेक्ट को किस में सेव करें। पहले हम बात करते हैं पैकेज की, उसको सेव कर देंगे पैकेज में। पहले हम इसका नाम मैं डाल देता हूँ माई माई पैकेज कर देता हूँ उसका नाम मैं, और ये मैं डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ। तो हमारा ये सेव हो चुका है। अब हम देखेंगे तो आप देखेंगे माई पैकेज लॉजिक ये सेव हो गया है। मैंने यहाँ पे पहले एक सेव करके रखा था और इसका नाम मैंने जो भी सेव किया वो हमारा ये वाला है माई पैकेज। तो इसको ऑन करेंगे तो ये वाला इंटरफेस दोबारा ऑन हो जाएगा। जब मैं भले इस पर काम करूँ या ना करूँ या अगला प्रोजेक्ट करूँ, अगर मैं यहाँ पे जाके ऑन करूँगा तो मेरा ये वाला ही ऑन होगा। अब हम बात करते हैं फोल्डर की। फोल्डर में क्या करेंगे, मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ यहाँ से।
माई फोल्डर सेव कर देता हूँ उसका नाम। आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे आप जो चाहें उसका नाम वो रख सकते हैं। और यहाँ पे मैं फोल्डर पे टिक कर दूँगा। अगेन मैं इन सबको सेलेक्ट करूँगा करूँगा तो भी मेरे से सेव होंगे, जैसे मैं कर देता हूँ। मूवी फाइल नहीं है मेरे पास कोई, एप्पल लूप मैंने यूज़ किया तो इंक्लूडिंग एप्पल लूप, जो हम यहाँ से लूप एडिटर बोलते हैं इसको हम एप्पल लूप भी बोल सकते हैं। मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो ये सब फाइल्स कॉपी हो रही हैं अभी। तो ये आपकी फाइल सेव हो गई है। चेक करेंगे हम डेस्कटॉप, तो आप देखेंगे माई फोल्डर नाम से ये आपका सेव हो चुका है। आप देखेंगे इसमें माई फोल्डर में ये भी आ गया है, इसका फुल पैकेज भी सेव हो गया है। और हम देखेंगे ऑडियो फाइल्स ऑन करेंगे तो आप देखेंगे जो जो हमने यहाँ पे ऑडियो यूज़ किए हैं वो सब यहाँ पे सेव हो गए हैं। जो जो हमने इफेक्ट यूज़ किए हैं, जो जो हम फाइल यूज़ किए हैं वो सब यहाँ पे सेव हो गई हैं। तो हम इसको ऐसे सेव कर सकते हैं। आप देखेंगे जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ऑडियो फाइल्स आपके ये फाइल ब्राउज़र में भी सेव होती हैं। तो इस तरह से आप इसको सेव कर सकते हैं।